Hello everyone, welcome back to the channel education arena पे आप सभी का स्वागत है। तो जैसे कि आपको पता है कि हमने अभी तक फोर टॉपिक्स कवर कर लिए हैं। Okay, Moore's law, V L S V L S I design flow, modelling style, function and procedures. Okay, तो जैसे कि मैंने बताया था कि मूरेज लॉ दो मार्क्स के लिए, जो इधर मैंने ना मार्क्स लिख के रखे हैं, ठीक है। तो कौन सा टॉपिक कितने मार्क्स का आता है, जो भी आप टॉपिक कर लेंगे तो आप गारंटी हो जाइए कि आपको उतने उस पर्टिकुलर टॉपिक पे उतने मार्क्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। और जो भी नोट्स रहेंगे ना, मैंने डिस्क्रिप्शन में सारे के सारे नोट्स डाल के रखे हैं। आप जिस किसी भी video में है, जैसे मूरेज लॉ में है तो मूरेज लॉ का आपको पीडीएफ मिल जाएगा, उसका नोट्स मिल जाएगा। VLSI design flow के अगर video में है तो आपको VLSI design flow का डिस्क्रिप्शन में नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। जिस भी video में है आप, आपको पर्टिकुलर उस video के डिस्क्रिप्शन में आपको उस पर्टिकुलर टॉपिक का नोट्स मिल जाएगा, ठीक है। तो आज हम लोग देखने जा रहे हैं Test Benches, ठीक है। तो ये Test Benches ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो काफ़ी बार ये क्वेश्चन आता है और ये जो क्वेश्चन आता है ना, ये ऑलमोस्ट फाइव मार्क्स कैरी करता है, ठीक है। मैंने पिछली बार पिछले इसका बताया नहीं था फंक्शन एंड प्रोसीजर कितने मार्क्स का आता है, देखिए ये फोर मार्क्स का आ जाता है, ठीक है। बट जब भी आप फोर मार्क्स का अगर क्वेश्चन लिख रहे हैं तो आपको हर चीज़ बताना पड़ेगा, फंक्शन क्या है, प्रोसीजर क्या है, उसका सिंटैक्स लिखना पड़ेगा। इनकेस अगर कोई प्रोग्राम अगर पॉसिबल होता है कि कोई आप प्रोग्राम के फॉर्म में कुछ दिखा सकते हैं छोटा सा तीन से चार लाइन का, तो उस तरीके से भी काफ़ी इंपॉर्टेंट अगर होता है तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। तो फोर मार्क्स के लिए आ जाता है, आप लोग बेसिकली लिख सकते हैं, उसका कंपेरिजन लिख दें, ठीक है। कंपेरिजन लिख देंगे तो एक थोड़ा सा और क्या बोलते हैं अट्रैक्शन हो जाता है। तो मैंने कंपेरिजन भी आपको बताया हुआ है, तो आप लोग वो मैं नोट्स दे दूंगा, नोट्स में से आप लोग वो आ, खुद खुद राइट करके कहीं पे उसको लर्न कर सकते हैं। और वही प्रोग्राम आप लोग सीधा सीधा क्या करिए, सीधा सीधा पेपर में भी लिख देंगे ना क्वेश्चन मार्क में, जो भी आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा तो सफिशिएंट है, आपको उतने में से उतना मार्क्स मिल ही जाएगा आराम से। उसके बाद Test Benches, ठीक है। अब ये Test Benches भाई क्या काम करता है, क्यों, आप बेसिकली देख सकते हो, नाम से पता चल रहा है कि टेस्ट और बेंचेस, कुछ तो भी हम लोग इधर टेस्ट करने वाले हैं, ठीक है। टेस्ट का मतलब यही हो गया, कुछ तो हम लोग यहाँ पे टेस्ट करेंगे, कुछ बेंचेस रहेंगे, अलग अलग बेंचेस का मतलब कुछ अलग तरीके के बेंचेस रहेंगे, तीन चार आपको बेंचेस मिलेंगे। उस बेंचेस के तौर पे आप लोग आपके जो भी आपका जो भी आप लोग बनाओगे उस बनाए हुए चीज को आप लोग टेस्ट करने वाले हो, तो उसी का मतलब होता है Test Benches. तो अलग अलग बेंचेस रहेंगे, अलग तरीके रहेंगे और उसको अलग अलग तरीके से उसको टेस्ट करना है। जो भी आप लोग डिजाइन किए हो, VLSI design flow में आप लोग डिजाइन में हो, तो कुछ ना कुछ तो डिजाइन करोगे, उसको टेस्ट करोगे, टेस्ट करने के बाद जब वो सक्सेसफुल होगा तभी तो आप लोग उसको मार्केट में यूज करोगे ना, या फिर तभी वो प्रोडक्ट बन के बाहर निकलेगा। या फिर आपने बना दिया भाई, उसकी टेस्टिंग वगैरह हुई नहीं है, आप लोग सीधा मार्केट में डाल रहे हो, उसका जो आउटपुट डिजायर्ड है वो मिल ही नहीं रहा है आपको, तो इसलिए आपको टेस्ट करना पड़ता है, ठीक।
तो आज हम लोग टेस्ट बेंच देखने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Test Benches. तो Test Benches होता क्या है, ठीक, तो डेफिनेशन ही बता दे रहा है, test bench is use to verify the functionality of a design. तो जो भी आप लोग फंक्शनल, फंक्शनलिटी डिजाइन, जो भी आप लोग डिजाइन बनाओगे उसके फंक्शन को वेरीफाई करने के लिए हम लोग टेस्ट बेंच का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? टेस्ट बेंच का यूज़ करते हैं। तो टेस्ट बेंच का यूज़ करने पे ही हम लोग जो भी हमने डिज़ाइन बनाया है उसके फंक्शनलिटी को हम लोग वेरीफाई कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके लिए हम लोग यूज़ कर से, करते हैं टर्म टेस्ट बेंच, ठीक है। और test bench allows the design to verify the functionality at each step in the HDL synthesis based methodology. तो टेस्ट बेंच का मेन इम्पोर्टेंस यही है कि आप लोग हर एक स्टेप पे, क्या चीज़, हर एक स्टेप पे आप लोग जो भी आपने डिज़ाइन बनाया है आप लोग उसको वेरीफाई कर सकते हो, ठीक है। जो भी उसकी फंक्शनलिटी रहेगी उसके फंक्शनलिटी को आप लोग हर एक स्टेप पे क्या कर सकते हो, वेरीफाई कर सकते हो in HDL synthesis based methodology. Synthesis based methodology ये एक मेथोडोलॉजी होता है जिसको आप लोग हर एक स्टेप पे वेरीफाई कर सकते हो उसके फंक्शनलिटी को, ठीक, VHDL में। आई होप सो क्लियर है होता क्या है, टेस्ट बेंच का काम क्या है, ठीक है, इधर से हमको पता चल गया। When designer changes the design to fix the error, the change can be tested to make sure that it did not affect other part of the design. तो जब भी आप लोग कोई डिजाइन बना रहे हो, कुछ चेंजेस आपने कर दिया, ठीक, उसके अंदर कुछ एरर आ गया, आपने उस एरर को फिक्स किया और उसके बाद फिर से आप लोग अगर उसको टेस्ट करने जा रहे हो, कुछ चेंजेस करने के बाद आप लोग टेस्ट करने जा रहे हो या फिर कुछ चेंजेस करने के बाद आप उसके अंदर क्या चेंजेस आई है, कुछ एरर तो नहीं आया है, तो उसको चेक करने के लिए हम लोग टेस्ट बेंच का यूज करते हैं, ठीक है। Error, the changes can be tested to make sure that it did not affect other part of the design. तो दूसरे पार्ट ऑफ जो डिजाइन है उनको अफेक्ट ना करे, उसके लिए हम लोग टेस्ट बेंच का यूज करते हैं। तो एक सिंपल फ्लो डायग्राम इस तरीके का होता है। Following block diagram shows the following flow of the bench. तो इस तरीके से आप लोग उसका डायग्राम निकाल सकते हो। और देखिए आप लोग कभी भी अगर टेस्ट बेंच लिख रहे हो, मैंने हर एक video me आपको बताया है, डायग्राम के साथ में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक। तो आपको डायग्राम आपको हमेशा बनाना ही बनाना है, क्योंकि ये क्या करता है ना, एग्जामिनर जो होता है, जो पेपर चेक करता है, उसको समझ में आता है कि हाँ भाई इस बंदे को नॉलेज है, इस पर्टिकुलर टॉपिक पे बंदे को नॉलेज है, उसने इतना लिखा है, उसने डायग्राम बनाया है, फ्लो बताया है कि किस तरीके से होता है। आपने ये डायग्राम निकाल दिया तो एग्जामिनर को पता चल गया कि भाई इसको इसके बारे में पता है, इसलिए उसको डायग्राम निकाल पाया है, ठीक। देखिए आप इधर थियरी में क्या लिख रहे हो, इट्स नॉट इंपॉर्टेंट, लेकिन आप लोग फ्लो डायग्राम क्या बना रहे हो उसको कैसे एक्सप्लेन करोगे। देखो डायग्राम आपको पता है तो आप लोग कुछ भी बता सकते हो, सिमुलेशन ड्राइवर क्या है, डीयूटी क्या है, आप लोग ये चीज़ें बता सकते हो। जब आपको इसका डेफिनेशन पता चलेगा ना तो आप लोग ये चीज़ें बता सकते हो। तो इसलिए फ्लो डायग्राम इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब इसमें क्या लिखा है, देखो सबसे पहले होता क्या है, स्टिमुलस स्टिमुलस ड्राइवर। तो ये एक ड्राइवर रहेगा, जैसे आपका पेन ड्राइव होता है ना, उस तरीके का एक ड्राइवर रहेगा। इस ड्राइवर के अंदर आप लोग क्या करोगे, आपका प्रोग्राम डालोगे, जो भी आपने डिज़ाइन बनाया है उस डिज़ाइन को आप लोग स्टिमुलस ड्राइवर के अंदर डालोगे, फिर वो जाएगा डीयूटी। तो डीयूटी क्या होता है, डिज़ाइन अंडर टेस्ट। तो जो भी आप लोग डिज़ाइन रहेगा आपका स्टिमुलस ड्राइवर में डाला, वो टेस्टिंग में जाएगा, डीयूटी में जाएगा। फिर डीयूटी में से एक प्रोसेस है, यानी ओके वाला, तो इधर जाएगा और एक आपका गुड रिजल्ट रहेगा। जो भी आपको डिजायर चाहिए, आप, आप लोग क्या करोगे, आपको पता रहेगा कि भाई मेरा रिजल्ट क्या आने वाला है। वो आपका रिजल्ट और जो यहाँ से आप लोग डालोगे, दोनों के दोनों चीज़ें क्या होगी, यहाँ पे आके कंपेयर होगी। इन केस कुछ डिफरेंसेस मिला, कुछ एरर मिला, तो वो एरर क्या होगा आपको यहाँ पे शो होगा। तो आपको पता चल जाएगा भाई मैं, मैंने ये कुछ चेंजेस की थी और इसकी वजह से मेरा कुछ दूसरा एक एरर आ गया। तो फिर मैं क्या करूँगा भाई, मेरे को पता तो चल गया कि मेरा ये एक एरर आया है, तो मैं उस एरर को क्या करूँगा, फिर फिक्स करूँगा। जब मैं वो एरर को फिर से फिक्स करूँगा, फिर से मैं इसको यहाँ से डालूंगा, फिर से दोनों चीज़ें कंपेयर होंगी, फिर मेरे को थोड़ा सा एरर कम मिलेगा। जैसे जैसे एरर मेरे को कम मिलते जाएंगे, मैं सेम चीज़ें फिर से उसके अंदर इनपुट करते जाऊंगा, और जब तक मेरे को एरर जीरो नहीं मिलेगा, यानी मेरे को लगता नहीं कि भाई ये एज अ प्रोडक्ट मैं मार्केट में लॉन्च कर सकता हूँ, तब तक मैं इसके ऊपर कंटिन्यू काम करता रहूँगा। जिस दिन मेरे को एरर एरर जीरो मिल गया, मैं उस दिन उसको डिप्लॉय करता हूँ, मतलब मैं उसको मार्केट में डाल सकता हूँ, ठीक। तो ये चीज़ हो गई, तो ये टेस्ट बेंच हो गया आपका एक सिंपल सा डेफिनेशन। तो अब भाई आपने डेफिनेशन तो बता दिया, तो आपको थोड़ा बहुत लिखना भी तो पड़ेगा एग्जाम में। तो लिखना क्या है आपको, the test bench encapsulate the stimulus driver. तो जो मैंने आपको बताया इसमें आपको सेम यही चीज़ आपने जो फ्लो डायग्राम में निकाला है ना, आपको अब यही चीज़ एक्सप्लेन करनी है। तो इसमें क्या लिखा था, test bench encapsulate the stimulus driver, DUT, known good results. तीन चीज मैंने बताई थी, बीच में आपका ओके था, ठीक है, results and hence internal signals to make the proper connections. और इंटरनल सिग्नल्स रहेंगे जो कि प्रॉपर कनेक्शन करने के काम आएगा, ठीक है। As shown in the figure, previous वाले फिगर में जो आपने देखा है, कौन से फिगर में, इस फिगर में, फ्लो डायग्राम में, ठीक है, जो भी आपने देखा है उसके बारे में बताया जा रहा है। Stimulus driver, drivers input to DUT, तो स्टिमुलस ड्राइवर रहेगा, फिर ड्राइव्स, फिर ड्राइव्स इनपुट टू डीयूटी। इधर आपने कोई डिज़ाइन डाल दिया, डिज़ाइन डालने के बाद आपका डीयूटी पे जाएगा, यानी क्या है वो डिज़ाइन अंडर टेस्ट। फिर DUT response to the input data and produces the output result finally. तो जो भी रिजल्ट रहेगा डीयूटी उसको प्रोड्यूस करेगा, फाइनली आपको एक आउटपुट मिल जाएगा। A compare function within the test bench compares the results from the DUT against standard good results and reports any errors. जो भी आपका एरर रहेगा उन एरर को, जैसे मैंने आपको बताया, देखिए इधर लिखा है स्टैंडर्ड गुड रिजल्ट्स, ये स्टैंडर्ड गुड रिजल्ट्स आपने यहाँ पे डाला, ये पहले से रहेगा, ठीक है, और यहाँ से आपने जो डिज़ाइन बनाया है आप यहाँ से उसको इनपुट करोगे, दोनों चीज़ें यहाँ पे कंपेयर होगी। कंपेयर होने के बाद जो भी आपको ऐसा लगता है कि भाई सिस्टम को जब पता चलेगा कि भाई ये जो मैंने इधर से डाला है और जो मैंने गुड रिजल्ट्स का डाला है, दोनों को कंपेयर किया, कुछ तो भी इसके अंदर दिक्कत है, तो ये क्या करेगा, एरर थ्रो कर देगा, एरर बता देगा आपको, तो आपको वही एरर आपको फिक्स करना है, ठीक है, सिंपल सा है। तो वो क्या करेगा, Reports any error, अगर कोई एरर आता है तो रिपोर्ट करेगा आपको। When designer creates the test bench for design, he she uses the structural level of uh, abstractions to connect lower level design description to the other parts of the uh, test bench. तो जब भी कोई डिजाइनर अगर कोई डिजाइन क्रिएट कर रहा है तो वो क्या करता है, स्ट्रक्चरल लेवल ऑफ एब्स्ट्रैक्शन का यूज करता है to connect lower level design. तो एकदम लोअर लेवल जो डिजाइन रहेगा ना, जो आप लोग इनपुट में डाल रहे हो उसको to the other part of the Test Benches. तो Test Benches के तो दूसरे दूसरे पार्ट रहेंगे उस पर डालेगा, उसको कंपेयर करने की कोशिश करेगा। अगर कंपेयर हो जाता है, एरर आपका जीरो आता है, then it is okay, else वो एक ओके नहीं है, आपको उस पर थोड़ा सा और काम करना पड़ेगा। फिर टाइप्स ऑफ टेस्ट बेंच, अब देखिए Test Benches हमने देख लिया, अब Test Benches के अंदर टाइप भी होते हैं। तो कौन कौन से टाइप है, there are variety of ways to write a test bench. Test Benches एक लिखने वाला तरीका होता है, ठीक। तो आपको करना क्या है, there are variety of ways to write a test bench, following are the most common. तो कुछ कॉमन Test Benches हम लोग अभी देखेंगे। तो वो पांच, टोटल पांच कुछ कॉमन टेस्ट बेंच केसेस हैं, Test Benches हैं, ठीक है। तो सबसे पहला आता है हमारा स्टिमुलस ओनली, सिर्फ स्टिमुलस, सिर्फ एक ही stimulus, contain only stimulus driver and and D U T, does not contain any result verification. तो इसमें कोई आपको रिजल्ट नहीं मिलेगा, सिर्फ ये कंटेन करता है stimulus driver and D U T। आप ड्राइवर रहेगा, ड्राइवर के अंदर आप अपना डिजाइन डाल दो, फिर D U T design under test, test होगा, बट आपको यहाँ पे कुछ रिजल्ट नहीं मिलेगा, ठीक है। आपको सीधा सीधा आपका एक आउटपुट आएगा, वेरिफिकेशन होके मिल जाएगा कि वो सही है कि नहीं है, आप उसको कंपेयर नहीं कर पाओगे। स्टिमुलस ओनली में यही होता है। उसके बाद फुल टेस्ट बेंच, तो फुल टेस्ट बेंच में क्या होता है, content stimulus driver, known good result and result comparison. तो जो अभी आपने डायग्राम देखा था तो वो था आपका फुल टेस्ट बेंच, ये जो है आपका, ये आपका फुल टेस्ट बेंच, ठीक है। तो ये सबसे ज़्यादा प्रीफर किया जाता है बिकॉज इसमें आप कंपेयर भी तो कर ले रहे हो, तो वो उसका एक फ़ायदा होता है। उसके बाद simulator specific test bench is written in a simulator specific format. तो स्टिमुलेटर स्पेसिफिक अगर रहेगा तो वो जो चीज़ें होती हैं वो स्टिमुलेटर स्पेसिफिक फॉर्मेट में लिखा जाता है। अब वो क्या लिखा जाता है मेरे को भी नहीं पता है, बट इस तरीके से लिखा जाता है, क्योंकि ये तो कभी यूज़ नहीं होता है, ठीक है, ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। बस आपको थ्योरी समझ में आनी चाहिए, बस आप लोग थ्योरी, थ्योरी पे थोड़ा सा फोकस करिए, ठीक। और जो भी आपको मिल रहा है, जो भी आपको नॉलेज जो भी शेयर हो रहा है उसको बस ध्यान में रखिए और वही पेपर में लिखिएगा, ठीक। उसके बाद अगर आप लोग अपने तरीके, अगर आप लोग अपने तरफ से भी अगर कुछ एक्स्ट्रा लिख सकते हैं तो वेल एंड गुड है, बहुत बढ़िया है, नहीं तो आप लोग ये लिख देंगे तो भी आपको पूरा मार्क्स मिल जाएगा। हाइब्रिड टेस्ट बेंच, इसमें क्या होता है, इट इज हाइब्रिड के हिसाब से पता चल रहा है कि कुछ हाइब्रिड है। It is combination of more than one test bench styles written to get ultimate speed from simulation. तो क्या होता है ना, जब भी आप लोग डिज़ाइन डालते हो कभी कभार क्या होता है ना, उसको कंपेयर होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। तो एक हाइब्रिड टेस्ट बेंच कर दिया है कि भाई दो तीन Test Benches रहेंगे, उनको कंबाइन करेंगे, कंबाइन करके उनको क्या करेंगे, थोड़ा सा जो भी आउटपुट आने वाला थोड़ा सा उसको स्पीड अप कर देंगे, भाई हमको थोड़ा जल्दी डिप्लॉय करना है या फिर हमको मार्केट में जल्दी से प्रोडक्ट लॉन्च करना है, तो थोड़ा सा फास्ट कर देंगे, ठीक। तो उस तरीके से वो थोड़ा सा फास्ट हो जाएगा, हाइब्रिड कर देंगे। फिर fast test bench, as the name specifies the test bench is written to get ultimate speed for from simulator simulation. तो ये टेस्ट, uh, ये जो टेस्ट बेंच लिखा जाता है, ये थोड़ा सा नाम से पता चल रहा है कि भाई ये टेस्ट बेंच इस तरीके से लिखा जाता है कि हमको अल्टीमेट स्पीड मिल सके सके, ठीक है, सिमुलेशन का, ताकि हम लोग जल्दी से वो एरर फाइंड कर सके और उस पर काम करना चालू कर दें और जल्दी से जल्दी आउटपुट हम लोग लाएँ, ठीक है। अब उसके बाद एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या होता है, ये देखिए सारे के सारे टॉपिक लिखना, सारे के सारे पॉइंट लिखना काफ़ी ज़रूरी है, ठीक, तभी आपको आउट ऑफ आउट मार्क मिलेगा, नहीं तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, ठीक। तो एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस क्या है। Advantages, allows input and output test vectors to be easily documented. तो जो भी आपका इनपुट और आउटपुट आएगा तो वो एक डॉक्यूमेंटेशन के फॉर्म में आपको मिल जाएगा, कि एक डॉक्यूमेंट के फॉर्म में मिलता है। अगर आप लोग कोई भी अगर टेस्टिंग करते हो ना, तो आपको एक डॉक्यूमेंट के फॉर्म में मिलता है, भाई ये चीज़ सही है कि नहीं है, कहाँ पे एरर आया है कहाँ पे नहीं आया, सारी चीज़ आपको मिलनी चाहिए। तो वो एक एडवांटेज है, डॉक्यूमेंटेशन के फॉर्म में मिल जाता है। फिर some test benches can be use to verify the functionality and timing described by post fit model. तो क्या होता है, जितने भी आपके some test benches can be use, तो कुछ Test Benches ऐसे हैं कि जो वेरीफाई करने का काम आता है functionality and timing described by the portfolio model. तो जो भी आपने टाइमिंग डिस्क्राइब किया है उस पर्टिकुलर टाइमिंग डिस्क्राइब करने पे ही वो टेस्ट केसेस जो भी रहेंगे आपके, या फिर जो भी आपके Test Benches रहेंगे, जो भी आउटपुट रहेगा आपको मिलेगा, एरर मिल जाएगा, जो भी एरर मिलेगा आप लोग उसको रिजॉल्व कर सकते हो एक टाइम बाउंड के अंदर, जो भी आपने टाइम डिस्क्राइब किया है उसके अंदर, ठीक है। तो ये एक एडवांटेज है कि आप लोग अपने हिसाब से टाइम फिक्स कर सकते हो, आप लोग उसकी फंक्शनलिटी वेरीफाई कर सकते हो। अगेन इनपुट आउटपुट जो भी आपका रहेगा वो इजीली डॉक्यूमेंटेड है, आपको आराम से एक डॉक्यूमेंटेशन के फॉर्म में मिल जाएगा, आप लोग वो उसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद डिसएडवांटेजेस, अगर किसी चीज़ का अगर एडवांटेज है तो डिसएडवांटेज भी होगा। The disadvantage is that the designer can make errors while writing test bench, test bench. तो जब भी टेस्ट बेंच अगर लिखेगा तो उस टाइम पे भाई हो सकता है कि डिजाइनर तो अपने तरफ से कुछ ना कुछ तो मिस्टेक होने वाला है, because we are not computer, ठीक। तो कुछ ना कुछ तो एरर आएगा और वो एरर है ना उसी टाइम पे वो रिजॉल्व नहीं कर सकता है, वो उसके हाथ में नहीं है। Designer thinks the test is correct, तो डिजाइनर को क्या लगेगा कि जो मैंने टेस्ट, टेस्ट बेंच लिखा है वो सही है, बट वो सही नहीं होता है, ठीक है। इन, अगर वो इनकरेक्ट है तो भी डिजाइनर को ये लगता है कि करेक्ट है। तो ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज है कि जब भी आपको टेस्ट बेंच लिखना है मतलब डिज़ाइनर अपने तरफ से तो लिख देगा कि भाई मेरे को इस इस तरीके से मेरा, मैं जो भी ड्राइवर में लगा रहा हूँ ड्राइवर को लिख देगा कि इस तरीके से मेरा इनपुट ले और इन दोनों को कंपेयर करे और मेरे को एक पर्टिकुलर जो भी एरर आएगा तो वो बता दे, या फिर एरर नहीं है तो कुछ ना बताए। तो ये चीज़ पॉसिबल नहीं है कि एक टाइम आप एक टाइम पे लिख दो, फर्स्ट टाइम लिखो और वो वर्क आपका जो भी टेस्ट बेंच है वो सही आए, वो ऐसा नहीं होता है। तो वो कुछ ना कुछ तो एरर रहता ही है। डिज़ाइनर को लगता है कि करेक्ट है बट वो करेक्ट नहीं होता है, तो वो प्रैक्टिस लगता है उस चीज़ को, ठीक है, करने के लिए। तो ये एक एडवांटेजेस हो गया, ये डिसएडवांटेजेस हो गया। तो ये टॉपिक आपको, ये पर्टिकुलर पॉइंट आपको ध्यान में रखना है, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस बताना है। उसके बाद आता है हमारा समराइज कर लेते हैं कि disadvantage and advantages and disadvantages of different style test benches एक टेबल के फॉर्म में, ये भी आपको लिखना है, ठीक। तो आपको सबसे पहले Test Benches पता होनी चाहिए, पांचों के पांचों Test Benches कौन कौन से हमने अभी डिस्क्राइब किया है वो आपको पता होना चाहिए। उसका स्पीड होगा, उसकी फ्लेक्सिबिलिटी होगी और उसकी पोर्टेबिलिटी होगी, ठीक है। ये हम लोग देख लेते हैं कि स्पीड कितनी है, किसकी कितनी स्पीड है, कौन कौन कितना फ्लेक्सिबल है और कौन कितना कहाँ कहाँ पे पोर्टेबल है। तो अगर आप लोग स्टिमुलस ओनली अगर देखेंगे तो उसका स्पीड थोड़ा सा कम हो जाता है, काफ़ी स्लो है, फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है, ठीक है, और पोर्टेबिलिटी भी अच्छी है, आप लोग इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, बस स्पीड में थोड़ा सा ही पीछे है। उसके बाद full test bench, full test bench speed, yes speed इसकी थोड़ी कम है, स्पीड सेम सिमुलेशन के जैसी है, बट यहाँ पे फुल टेस्ट हो रहा है, ठीक है, कंपेयर भी कर पा रहे हो आप लोग। फ्लेक्सिबिलिटी अच्छी है, हाई है, पोर्टेबिलिटी भी अच्छी है, कहीं पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद सिमुलेटर स्पेसिफिक देखिए इसका स्पीड मीडियम है, ठीक है, थोड़ा सा मीडियम है, स्लो भी नहीं है, फास्ट भी नहीं है, फ्लेक्सिबिलिटी हाई है और पोर्टेबिलिटी थोड़ी लो है। हर जगह पे स्टिमुलस स्पेसिफिक ये हर जगह पे यूज़ नहीं हो सकता है, काफ़ी कम जगह पे यूज़ हो सकता है। हाइब्रिड वाला देखिए, हाइब्रिड है तो भाई अच्छा ही होगा, तो हाइब्रिड है तो देखिए स्पीड उसका मीडियम है, अच्छा खासा स्पीड मिल जाएगा आपको, फ्लेक्सिबिलिटी भी मीडियम है, कर सकते थोड़ा सा कम फ्लेक्सिबिलिटी देखिए तीनों को कंपेयर करेंगे थोड़ा सा मीडियम मिल रहा है, ठीक है यहाँ पे, और पोर्टेबिलिटी हाई है, इसको कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। फिर फास्ट टेस्ट बेंच, इसको देखिए स्पीड बाय डिफ़ॉल्ट नाम से पता चल रहा है कि स्पीड काफ़ी ज़्यादा है, आपको जल्दी से प्रोडक्शन करना है। फ्लेक्सिबिलिटी लो है, आपको फ्लेक्सिबिलिटी तो नहीं मिल पाएगी यहाँ पे। और अगर आप पोर्टेबिलिटी देखेंगे तो पोर्टेबिलिटी हाई है, कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं। देखिए तो अगर आपको फास्ट रिजल्ट चाहिए तो आप इसको कर सकते हैं यूज़ फास्ट टेस्ट बेंच को, बट फ्लेक्सिबिलिटी काफ़ी कम है, फ्लेक्सिबल नहीं है, तो जो भी आपको चाहिए उस तरीके से तो नहीं मिल पाएगा, बट फास्ट रिजल्ट मिलेगा। लेकिन अगर आप लोग फुल टेस्ट बेंच में जाते हैं ना, थोड़ा स्पीड लो है बट फ्लेक्सिबिलिटी और पोर्टेबिलिटी दोनों के दोनों हाई है। तो मैं तो बोलूँगा कि अगर आप लोग कभी भी अगर कोई टेस्ट बेंच लिख रहे होंगे तो फुल टेस्ट बेंच में ही यूज़ करिएगा आपके सिस्टम को वेरीफाई करने के लिए, ठीक। तो मोस्ट प्रीफर्ड यही किया जाता है फुल टेस्ट बेंच, ओके। तो आई होप सो यस आज के टॉपिक में इतना ही था।
आज के लेक्चर में। तो आई होप सो आप लोगों को समझ में आया होगा कि Test Benches क्या होती हैं, अलग अलग Test Benches हमने देखा है, उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस देखा है, फ्लो डायग्राम देखा है। तो I hope so test bench क्या होता है, किस तरीके के होते हैं, किस लिए यूज़ किया जाता है, क्यों यूज़ किया जाता है, तो ये क्लियर हो गया होगा। ओके, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। और देखिए जो भी चीज़ें हैं अभी इस नोट, ये जो भी इसमें इस इस लेक्चर में बताया गया है, मैं इसका नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप लोग वहाँ से रेफर कर सकते हैं, ठीक है। और प्रीवियस video जितने भी हैं सारे के सारे आ, मैंने एक ही प्लेलिस्ट में रखा हुआ है अपने VLSI के प्लेलिस्ट में, तो आप लोग वहाँ से उसको देख सकते हैं पूरे के पूरे प्लेलिस्ट में। और अभी आपको कंटिन्यू वीडियोज़ पे मिलते जाएंगे, इसका कोई दिक्कत नहीं है। तो ठीक है, चलिए मिलते हैं अगली video में, तब तक thank you, take care, have a nice day and bye bye.